नानक सिंग दा नोवल है अंसी तेज जखम पैलांग कतक दी निगी निगी दुपैर से डड़ी सुखामी ते मिठी मिठी तुप चमक रही से पर संतोक सिंग नू पता नी क्यों चंगी ने सी लग रही मंजे ते उंदी पाई बैठा उपो किसे बहुत ही डुँगी चंताच डुबबा वखाई दे रहा सी किसे किसे विले सेर उच्चा करके वाले द्वाले दूर तक नजर फेरदा ते कद होका परके मुड अंदर दे किसे डुँगी वैंच वैं लाग जांदा अचान के चप थप थप के से दे पैरांदी बिड़क ने उदी चेतना नूँ पल ही पल ने मोड ले आंदा डाकिया उदे सामने खडा सी जिने हतले थब विचो एक जरा पार अलफाफा कटके उस वल सुटेया ते सुट के चलदा बढ़िया सेरनावा अंग्रेजीच सी जे संतोग सेंग अंग्रेजीच दाई कोई अखर नहीं सी जानदा तेरवी किसे जाने पच्छाने चेरी वाग उन्हों समझच देर ना लगे के चिठी किसने पे जीये कुछ दा पेलें यो काफी ओखा सी उतो इस चिठी ने बढ़ दीते तेल दा काम कीता कुछ से नली को अरगी उदा स्रीर कंबन लाग पया उदा जी कीता के बिना खोलियां इलफाफे नू पाड़के फिती फिती कर सुटे चिठी दी था जे कदी इदा लेखक अचान चको दे सामने आजान्दाता संभव सी उटोटके उदे गाड़ पया जान्दाते शायद ताद तीक ना छड़दा जात तीक हो दियां आनियां बार ना निकलाउं दियां प्रेता विचारे निर्जीर ते मासूम कागस संभ इना ते गुसा कटन दा की लाब इहु सोच दियां होयां उनी जोडवले थांच उंगल पाके चटके नल लफाफा पाड़ सुटेयां चिठी सच्चुईयों से दी निकली जीदी संतोग सेंग ने समझी सी काफी वड़े वड़े चार पांच कागस दो पास सड हिंदी अकरांच लिखे वेसां पर काफी सुवार के तांजो कोई थोड़ा पड़े अवियना नू पाड़ सके हराम जादा पखंडी दंद करीच दियां उस कागजां दियां तेयां खोलियां पच्छां ते लोण तोड़ना जे बाकी से जो माम उड़ो ये वर के काड़े कार कर ले सु कंडियां पासों कंडियां समेट के लंग देयां जमें किसे दे पैरां हे ठाके एक सोना फोल में तेया जावाई कुझे से तरांदे पाप पैदा हो आई संतोख सिंग दे मांच जदोनु पिछली लागपग एक छे माई दियां गल्ला याद आईगा के डप यार करन वाला बंदा सी थी किने सोने देल वाला खवरे केडी दूती दी नजर लागई पड़ुए नू जो एड़क में ना बाण गया पर एक कोमल पाव एक अद मिंट दो वाद ने टेक सके उदे अंदर बच्चा जी माँदी छाती चूंगन विली उदे प्यार च गुडूंध हुन्द है तांकी उदों यूनू उमीं करना चाहिदा जो दों माउनू मौरा चटान नू फिर दी होए उस मित्तर प्यारे जांसन मदी नू किसे नू किसे ने वड के नी हेट देना जिडा एंज तो खा देके विसाकात करके चला गया होए ते उस आदमी नाल जीने सीने चुक लेजा कटके उदे हाथ जोडा देता होए बड़ी सजे सजे उख्याई नाल अखर उठा उठाके पड़न्दा यतनकार्या सी संतोक सेंग थोड़ाई चिर पहलां ताउने हिंदी वेच कह लिखना सिख्या सी ते सिख्या भी किसी होरतों नहीं उसे सत्तान जनमादी वेरी पासों पहला फैरा अरंबण मेले संतोक सेंग थियां खांबल ड़ईयां सन गुसे दी तप्ष नाल दूज्जा तीजा मुक दियां तीके तप्ष काफी कट चुकी सी माड़े माड़े डोरे ही सानोना वेच जिवें बलदी आग गुत्ते कोई छिटे पाई चला जा रहा होए तीजा खतम होगे चौथा शुरू होया फिर पंजमा फिर छेमा गंदे फड़ांदे टोकरे दी फोला फाली कर देयां जमें उदियां हेट लियां तेयां विच्वाद गंदे जरा साफ जरा होल साफ फाल निकली आ रहा हूँ काली-काली जन्नावियों तो हो सक्या पैरा खतम करी जा रहा सी ते जदू ही गंदे टोकरे दी तो रथल्वी तैती को जा उनु जा प्याज में टाक के बंगाले दी जा दू छड़ी ने छोके हेट तो लाके उपर तक डुल-डुल कर दी सज्जरे तोडे होए फुला फड कर रहा सी ता जो चिठी दा बाकी हिसा जीती तो चिठी मुका सके पर नमी मुर मुरो दी नजर तुंद ले कर देंदी सी ते अंतम पैरे दियां चेक कर लिया ना सतरा नु पढ़के उ बैठा ना रह सकया अंत में इतना और लिखकर पत्र को समाब्द करता हूं कि जब तक विश्नु जीएगा अपने बड़े बहिया और अपनी माला के लिए जीएगा और इन दोनों से बढ़कर अपनी मात भूमी के लिए इस लम्मी चिठी दिनाल जडिक छोटी अद को सफेदी चिठी टंक की हुए सी उदा मजमून उस खड़े खड़ो ते मुकाया ते एक वा दा बाद ते ब्रेली जलियांच किरी हुई सी एक चोटी जी रियास्त रामपुर है दी था इन उसी के नहीं बन दा है जद के हुन पार्ती रियास्तां दा खात्मा हो जोक है दूसरी है रियास्ता वांगे वी तक्त बरतानियां दी बक्षिश सी उना मुसल्मान सरदारानों जिनाने सत्वंजा दे गदर समें अंग्रेज माई बाब दी पुझ के साहे तात्वा वतन नाल पुझ के गद्दारी किते सी अबादी दे पक्षूंपा में रियास्त नांगे नोनी जेई सी पर रखबे दे तौरते कहियां रियास्ता नाल मुड़ा मेच दी सी हजारां एककड़ जमीन दा रखबा जिडा गदर तो पहलां को वस्सों सी ते जिदा चप्पा चप्पा वाई हेट हुंदा सी नवाबांदी कबजी ओनतो बादो दा ते हाई हिस्सा गयर अबाद हो गया ते वस्सों उजड़ पुझड़ गई इती हास्ती गवाई अनुसार उना लोकाने गदर दे समय अंग्रेजम दिगरुद बगावत कर देती सी जिदी सजाती तौर ते उनानु जाता फाहे लगना ते जाओ जड़ना पया इड़ी वड़ी मलकीयत नू संबाळन ते मुड़किया बाद करना राम पुरी नवाबांदी वास्ता रोग नहीं नाले उना दे ऐश इशदर इशुरत लईता उन्नाई रखबा काफी सी लखा रुपए साल दी प्राप्ती होन लग भी वड़ेयां दी जबानी सुनेयां जन्द है के बड़ी उपजाओ हुन दे सी ये जमेन जिदियां पहलियां दे बाग बगीचे सोधा सोना पैदा करते सन्द जबानी रवायतां तो छोटे से लाखे दे पुराने चिनवी इस दल दी साकी पर देने के जरूरे तरती कदी सोने दी खान के लोंदी होएगी अजवी जे कोई पाउंच चौं के वेखे था हर मेल दो मेल दी वाड़ते पुराने थे बावलियां खूते टटियां होयां हुएलियां सरावां दे खंडर द्रिष्टी गोच्रे होन दी बाकी दी रिया एस वाल के इस रखबे दा रामपुर्न नामकरन कदों ते केडे व्यक्ति दे दारते होयां इतिहास से दा उत्तर देन तो आरी हैं कुछ भी होए किन्नी पोएंग अरबात पई होए फेर वी नवाबान लेए रियासत सोने दे अंडे देन वाली मुर्गी चली का उजडन तो बात नवाबान दे कबजी आया कदीवी किसे होकुमरान ने उना लोकां दे कश्टा वलते आना देता नाई होजे सिर्दर्दी लियोना पास वेल सी मामली महसूल ते जंगल दियामदनी ही उना दिया लोडा नडवे नी ज्यादा सी जिनू टिकाने लौन खा यौरप जाके उत्हूंदियां ऐश गहानों पाग लोने पंदे जंगलां दी बहुतात जिती नवाबान ले तान को बेर्दा वर्दान साबत होई उत्य विचारे किसाना ले सदीवी सराप जमीन अत दर्जे दी ताकत वर्दे पाणी दी सत्ता नेडे हून करके जंगल दि सब्तो वड़ी आफद समझे जान्देने जिवी रात पेंदे के लशकर दे लशकर जंगलांचो निकल के पहलियांच जा वड़दे विचारे किसाना दी इकलात चौंपडी चूंदी दूजी पहलिची इकदा वैसी तर्ती हेटले पाणी दी सता काफी उच्छी सी पंजान जहरी ले मच्छांदी उपजूंदी ते मच्छांदी किरपानाल हर बर साते मलेरिये वबाबा शुरू हो जान्दी जड़ी अंगिंत जियानू जान्ता मौत्ते काट उतार देंदी जान सरीरां दी सारी रात न चोड़के उनानू फोग बना जान्दी ते उना जान्दी जान्दी ते नेकानू खार श्चंबलाद रोगा केरदी लगातारे एद्धान दे कष्टकारी जीवन ने किसान तब केदी जिमे मनुखी नसली बदल के राख देती काट दोना दे छोटे हो गया खांचुनिया अंग सितलते तबियत सोस्त तबियतां सोस्त कामका अर्वलनों जी चुरान वाले गल गलते खेज पैन वाले ताडी तमाकू पांगते अफीमा दियाम वर्तो करनू लग पै जिस करके उक्काई अना लोकां दी हड़ाम विच पांप एगी फिर वद्धे दी गले केन दी प्राप्ती उनानू मुफ्त मुफ्त हो जान्दी तमा अपने आपी चलांदे चल उग पैंदे सी एना अनमुले नश्यांदी वर्तों ने उना दी रंदी खुंदी रत्तवी चूस लई जिस करके जदों कोई वबा नाजल हुंदी पड़े आराम ना लेना लहू मास तो सक्णे पिंजरांदे कांड ला जान्दे स्वाल पैदा कि एडिया मसीबतां सेंदे हुई वी क्यों ओ लू के आदम खूर तरती नल सुरेश बन के चंबडे रे क्यों ना हूर के सिथान जाव से। पहली गलता है कि किसान ले शैर्ट चड़ना सौखा ते पहली चड़नी ओखी उन्दे है। दूजी कारदी जमेनों छड़के जाए। जिते दा संसकारली जंगलां दी लकडी मुफ्त सी, जिते दफनाय जानली पोयंब थेरी सी, जिते अर्थी नुमोड़ा देन वलें दी वी कमी नी। एद्धू वीक जबर्दस्त कारण सी, जिस करके मौद्दे मूच पाए भी एथू हटन्दा नानी संद्रन्दे एसी जमीन दा हद दर्जे दी उपजाव होना। चार सी आड़ां काटके एक्खा मीटके पामे बीज दा चेटा देदेओ फिरो दा उगणा निसरना ते पकणा यकेनी सी, पानी दी सता नेडे होन करके सिंजन दी लोड नही सी, पुरपुरी ते ताकत वाली मिटी होन करके गोड़न दा खटराग नहीं सी, बे देले ते बे में ते तोर ते बिजी होई केती दा विचाड होन दा हैरान करन वाला, जानवरां दे उजाडे दे बावजूद, मामला आद देखे वियोना पास खान जोगे दाने आजांदे, ते जड़े रता उदमी सांजेना दे हड़ जे पूरी तरह पाहा नहीं सी पई, जेड़े वाही ची कुछ दिल्चस्पी लन दे ते जानवरां दी मारतों पहलियां तो बच्वाण ले जिगराते काट साकदे सन, उना दी हालत तो होरवी चंगे सी, इना ही कई कारना करके लोग बदकिस्मती दे वार सहार दे होई भी ग्राबर डरे होई सन, अपो अपनी था, रामपूरिये के सानना दे कश्ट जे कदी कि इसे सीमा तक सीमत रन दे ता संभव सी, उन लोग अपनी कदीमी आदत अनुसार पगवान पली करेगा दी, चूठी सची आसोते वक्त नू तक का दे जान दे, पर दुरपा अगने पैरों का डंग ले, हर बरसात तो बाद अगली बरसात नमी तो नमी होई, कोई विप्ता लेके नाजल होंदे, मलेरिया दूनी चौणी शिदतनाल हमला करदा, करांदे कार अड़िया रगड़ दे दिखाई दे ते उतर निखस्मिया केतिया नू जंगली सू डंजाला लाक तक किन्या कुम रिजानों इसनाला पहुंच दाते किन्यानों अजल दा लुकमा बढ़ना पैंदा रभी जाने, फिर समा पाके जंगला ने होर प्यानक करवट बदली, जेडे रखबे जंगल बन चुके सान सारे सेम दी मार हेठा गए, उना दी सेम ने अपनिया हद्दाउ लंक कि अबाद पहली हमल रुक गेता है, जिसकर लुकाई ले एक नमीस मस्या पैदा होगी, हर किसे दा विश्वास सी कि इसे तेजी नाल जे सेम बदी आई, ता दस पंदरा साल लांट सारे जमीना दा रखबाई दी मार हेठा जाएगा, हर साल जमीन दा कुछ ना कुछ हि करेगा दी, रट लाई चले आरे सांते, जहां फिर मियें दी दाड मसीद ता कोड़ी गल, के त्रे माही बाद कुछ लोग कठे होके रियास सदे हाकमा पास जाफर रियादी हुंदे, पर किसे दा सिर्फे रियास ही, जो इस फुजूल बक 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 वलते आं देंदा, वबावा आहू लोनियां गयां ते के साना दी हालत दिनों दिन पतली पैंदी गई, दूजे बासे होना लोकां दी जिन्दगी दियां लोड़ां वदी जा रियां सब, नतीजे दे तो औरते के यां, शेख फरी दी कहाउद, के चर्चा प्र तुटे में उत्ते अमल कर दें पहली आनों जिमीदार पास रहें बैक करके नसना शुरू कर देता, ते कई जिन्म कोई गाक ना मिलया, छटके निकलतु रहे, ते कई अजे तक भी हुएं पगवान पली करेगा दा, मंतर रट दे रहे, इदरी हफडा तफडी मची सी ते दूजे पासे जिमीदार ने बिल तर तक रियास्ती अफ्सरां जेर गौर आचुकियां चा, अखाने बारी मरी रूडी दीर वी सुनी जाए चेकर रंपूरती तरती दीर वी सुनी 게 ते जड़े उना जमीना जो सोना हो जान दे खाब माला है रहे सान। ते जना दी खुशकिस्मती नू रामपुरी नुवाब बंदा छेक करला हो कुम रहन। एक पड़या लेख्या दी कुछ ना कुछ अगां वदू अथवास दा रख्याला दा बंदा सी। निड़ा जमीना से बंदी आउन वाले खत्रयानों काफी चर्तों मैसूस करदा सी। ते नमियां लेहां ते चलके उसारे जंगलानों वाही योग बनाओं ते अव्योंता बनाई बठा सी। इस मतलब ले अड्मिस्ट्रेशन राही काफी चर्तों अंग्रेजी सरकार पासों माली मदद लेंड लेवी लिखा पड़ी कार रहा सी। क्योंके इंगलेंड ते अमरीका देसां दे दोरे तो बाद वेस के समदियां जबरदस्त रीजान लाके मुड़े आ सी। निरा खेती बाड़ी वज्जों ही ने सनत कारी देता और ते वी। चेकर अंग्रेजी हकूमत ने ओधी ये स्कीम लेए का तकड़ी रकम बेवियाजी कर जेते देन दी मंगनू सविकार कारे लिया। रुपए दी ओधी अपने खजानेज कोई कमी नहीं सी। क्योंकि अपने वड्यावांग वो उजाड़ू जा आयास के संदा हुकमरान नहीं सी। इदे नाली जद रियास दे जीमी दाराने वी उस वल सहायता दा हात वदाया। तो फेर देर किस गाल दी सी। पूरे जोर शोरनल काम चलू हो गया। रियास दा जिन्ना को अबाद रखबा सी। उस विच सब तो बहुती कास्त दू चीजां दी हुन्दी सी। कमात ते कपादी तेना दोहां जिनसां दे आसरे मुरादा बाते ब्रेली दियां कई कॉटन मिलान चल दियां सान। सो इस चल दे काम तो लाब उठां दे रादे नाल सब तो पहला उन्हें रामकुछ बहुत होड़े पैमाने थे। इक कपड़े दी खांड़े मिल जारी के थे। पर जी दा लाब के वल रियास दे जिमिदारा नू ही हुया। दुजा कम जेडा उस रंबे आईसी हजारा एकड़ रख बेज फैले हुए जंगला नू साफ करके वय योग बनाना। स्कीमपा में बहुत वड़ी थे खर्चाउसी पर नवाब ने जिस साबत कदमी नाले नू रंब किता। इदा नतीजाय होया कि तिनना चौं सालांचे एदा मूं सिर्व खाई देन लाग पया। खास तोरते खाईयां ते बना आदा कांता समापती दे नेड़े जापान चेया। जिदा सुनेरी सिटा सामने आया जद बड़ी छेती सेम कटने शिरू हो गई। सब तो वड़ी मुहें सी जंगल साफ करन दे। पर लगपाग दो टाई सो साल तो गिवे जंगलानू पुट्णा वी ता मजाख नहीं सी। ते सब तो वड़ी मुश्कले के जिना स्थानक आदमियां दे बहु बालनाल ए मुहें शुरू कित्ती जानें सी। उजान था कदे दे उजड़ कुचड़ गये संग। ते जान जड़े बाकी सान विचारे असलोई निकारे दे बेहस। ना होना दे सरीरांचे ना तांसी ते ना उद। छेकड़ बहुत सारी सोच विचार मगरूं कुछ स्यानी दिमागा ने खोर जुगत कड़ी। अर्था दे कम पंजाब दे कार्ष्ट कारण नो सौप पया जाए। हर कोई जान दा सी के पंजाब दा किसान ना के विल हर दर्जे दा सक्त जान है ते सिरर दा पकाई हुन दा बलके जमेन दा आशिक भी। ते इश्क दे बदले सिर्थ तर दी बाजी लाउन दी शक्ती पंजाबियान नो विर्सेच मिली हुई है। पंजाबियान दी गुड़ती चरड़ी हुई। जयों ये इस तजवीज नू अमल चले उन्दा मता पास हुया। जयों ये इस त्यार बाजी शुरू हुई के पंजाबी किसाना ने आके वेख्या। आवेख्या ना था रियास राम पुर्वल उन्दिया वहेरां छोट पईया। अंग तीसरा। अखवारां चलान होन दी देश सी के पंजाब दे उन्दा थोड़े हुई किसाना नू जेना पास कदी भी लोड जोगी पोई नहीं सी हुई। राम पुर्वल तावा बोल देता। जमीन सच्चों सुधा सोना सी पर इसोने दी प्राप्ती ली जानना लड़ां दी लोड सी। संगने जंगलानों साफ करना पर जान लडानों पंजाबियाने कदों दरेख केता फिर पोई बदले। शर्ता मौत सुखाडियान संग सौर पे प्रती एक कड़ कीमत जेस्टों दस फीस सदी गाउं ते बाकी दस सालान ये ब्राबर ब्राबर के श्तांच। माल की दे हाक शुरू तो इंखरीदार नों मिल जान दे संग। पर रहन बैकरन दाधिकार दसां सालां बाद वो तो पहलां जे कोई छाड़ के चला जावी तो ओधी मर जी मुडले पांच सालांच कोई मामला नहीं लिया जाएगा। पंजावदे जिना करसाना ने खरीदन तो पहलां रामपुर जाके जंगलां दी देख पाल की ती। वो पूरे उत्षार नल परते संग। बहुत सारे ता मिट्टी दा नमूना भी नाड़ लेंदे आई। काड़ी ते पुरपुरी मिट्टी सी जड़ी ठीक ही सोना उप जान वड़ी मनने जान दी है। हर किसे दा क्यास सी के जंगल साफ करन दी टेल ले क्यो तो बाद मौज जाई माचा। हर चिंग्याई नल बुराई ते हर सुख पढ़ नल कोज दा कुझ ना कुझ आँच कुंदा ही है। रामपुर्दियां जमेना जिती हर पाक्तों ननू होसला वदाऊ जापियां। वो थे दो पारी खत्रें वल्वी स्थानक लोकाने होना दा ते आंद वाया। पर साथ दे मौसम चु मलेरिये वल ते फसलां पकन दी रुते जानवरां दी अंतबाकारियां वल। पारेना मुश्कलां दा हाल ऐसा कठन नहीं सी जदके मलेरिये दी रोक थाम दी जमेवारी रियास था अपने जमेले आ रही सी। ते जानवरां तो बचाओ करन जोगी ही मधार के से विच हैसी। फेर वी ये विश्वास दुआया गया कि जानवरां दा खतरा उचरता की है जत्ती की जंगल साफ नहीं हो जानदे। उदों सान उननी सो चाड़ी खतम हो जोगाची जद पंजाब दे कास्तकाराने रियास्त राम पुर्च जाके वसरां शुरू केता। जड़े जड़े गेते जा पहुंचे उन्हानू बहुत चंगी किसम दे ते मान मर्जी दे रखवे हाथ थाई। ते जमें जमें लोकी पच्छड के पहुंचे उसे करम नाल काट सू उलतां वड़े रखवे उन्हानू प्रापत होये। इस लेखे नाल शेख पुरे दा संतोक सेंग तां पागशाली निकलिया। जिने लोकां दे होड़ देयां वर्जदेयां वी सब तो पहला साठ सतर एक करदा सब तो चंगा रखवा जामल लिया। जमीन ता सारी एक तो एकवाद सी पर जिना लोकां ने उमर दे दाईये बन के वसनां सी उन्हानू खोर वी था नेका सू उलतां दी लोड हून दी है। संतोक सिंग ने जड़ा टुकडा करे दिया वो बलासपुर तैसील तो पंज कुमेल दी दूरी दे सी ते जिनू तिश्या रेल्वे स्टेशन भी नेड़े लगदा सी। जंगल दे ऐसी सिद्यान विचकार करके फूल सिंगा नादी कथे सी जिस उते रहाइश रखनाल सारी जमीनों ते निगरानी रखे जा सकती सी। नड़े थां उच्चा हून करके मलीरिये दी मारतों भी किसी हाथ तक बचे रह सकता सी। बलासपुर्तु लेके तिश्या स्टेशन तक वगदी कच्ची सडक फूल सिंगा दे नाड़ुखे के लंग दी सी। के किसे समय फूल सिंगा ना के वलको गवसों रह चुका सी। बलके ते बाग भगीचियां दी भी बहतात हुन दे सी। फूल सिंगा दी लाग पास होर भी बहुत सारे थे वर्तमान सन। जेडे अपनियां मुडलियां रवायता अनुसार कुन्वी खुवा खेडी रतोना बगियां, सुर्तानियां, हाजी खेडां, छांजी वळाद नावानाल सदे जांदे सन। ते इना नावानाल नमी स्कीम अनुसार जंगल दी रखबे नियत कीते गय सन। जंगल दी द्रख्ता नाल अबाद कारां दी मालकी दवास्ता नहीं सी। ए सब र्यास्त दी चीज सन। जीदी पक्याईली हरीक द्रख्त देतने नाल नंबर उक्रे हुए सन। अलबता मकान, गड़ा, जहार, पंजालियाद बनाओं लगी लोडीन दी लख़ड ए लोग तैसील दी आगयानाल वर्थ सकते सन। ते इसे सरकारी दौल देकारन जंगल नुके वल पुटन दी ही आगया सी, साडन दी नहीं सी। जे कदी ये पबंदी ना हुंदी ता अगला के दिना जी सारे जंगल साफ कीते जा सकते सन। पर रियास्त नू जेड़ी लख़ण पे साल दी आंदन सी। उदा नुकसान कौन पर दा। फेर वी एन्नी को गुंजाईश राख देती सी कि 10 सालां तो बाद हारी का अबादकारनों आपो अपने रख़वे विचले द्रकतां दी माल की दा हक देता जाएगा। सरकडा आम सी ते लकड़वी लोड जोगी मिल साकती सी। जिस नाल नमी अबादकारने वेख दी ही वेख देयां चौपडियां टप्रियां चातलें ते आपो अपने टबर कभी लेना चले आवसाई। खास करके तैसील बिलासपुर दा इलाका जिते सब तो बहुते जंगल सांता पंजाबियां दी बसती ही जापन लग पया। संतोक सिंग क्योंके सब तो पहला आया सी इस करके दूसरे यांदे टाकरे वेचो दे पैर चंगे रे जम गए। कुछ ता उंजी होदी जमेन सब तो चंगी। नाले होर कहीं सूल था वाली थे कुछ संतोक सिंग है भी चंगे गुर्दे वाला बंदा सी। संतोक सिंग जंगल दी पुटाई मांग कर दी सी। बहुतियां बहां दी। पर इन नी कुकाटने संतोक सिंग दा उत्षा टिलाने सी पैन देता। उदियां दो वहां चौंब वहां जना बाल सी थे। उन्हें दिल नाल पक्का फैसला कार रहा सी कि सौनी दी फसल बीजन वेड़े था कि जी बहुति नहीं तो दास पंदरां कुमां पहली। उजरूर त्यार कर लाएगा। जट दा पुतर हुंद आ होया विशंतोक सिंग दिल दा अत कोमल दी ख्यालान दा उजला सी। थोडे दी बोडी करन दा जे वक्त आबने तो पिछाँ हटना नी सी जान दा। शैदो देसे मुडले सुबादा सरसी के फूल सिंगा आके एक छोटे जे परस्वार्थ वाल वी ओदी रुची लगगी रहन दी सड़क दे तिन-तिन मेल दोहीं लंबी रही मुसाफरा ले कोई अरामगा नहीं सी जे स्वाल ओदों तो योदा ते आनकेचे आगया जोदों सड़क देखनडे उन्हों अपनी मलकीयत चेक बॉली विखाई देते जडी थोड़ी जिन्नी मुरमत नाले कारामध हो सकती सी एस कामनू लगदे हाथी कार्चुकन तो बाद होनेक लोहे दा डोल लेया ते टिकादित्ता ते ओतो बाद रहियानू ठंडे पाणी दा मटकावी वखाई देन लागपया ते जियों जो फूल सिंगा दी बॉली दून नमान जीवन प्रापत हुंदा गया राईया पांधियां दी रोनक वद्धी गई होर थोड़े दिना तक बॉली दिनाल करके सरकड़े दाएक टारा वी चतिया गया संतोक सिंग दा पुर्शारत जिती पहला निरा प्यासियां दा ठार सी होन ठक्के मांदेली अरामगार वी अरामगावी बढ़गे आंग चोथा हुंदिया हुंदिया फूल सिंगा वड़ी बॉली बिलासपुर ते तिश्या स्टेशन वे चाले एक चोटा जम्मू साफर खाना वखाई देन लग पया कुछ तो पंजाबी अबाद कारं करके सड़कुतिया वाजई बाद गई सी ते कुछ शिकारियां दा रुखे स्पासिवाद जान करके रियास्त वाले जात्तो मारे हुए जाज्यों दे सूर नुफडर लई वाले ले दोर पैवी फी जानवर इनाम दा अलान होया तो तो निरा शिकारियां नहीं नी बलके खटीक का सांसियां आद कई पेशावर लोका ने वी एस काम चे सरगर्म हिस्सालाना शुरू कर देता दूर दराज तो चड़े शोकीन जा पेशावर शिकारिये तरह उंदे सन उनान दे रहन बसेरे ले फूल सिंगा चे चंगी ठाहर सी जड़े गुरूपा दी शकल चोके ते हर लोड़ीं दे समान नू गड़ियां थी लद के तूर दे सन सूरां दा शिकारां तौर दे राद नू किता जान दा सी खास करके चाननिया रात तांच जो दो वग्गा दे वागे जंगलां चो निकल के पहली अवाल दा रुप करया कर दे सन शिकारी लोग सारा देन फूल सिंगा दे थे ते गुजार दे ते रात पैने लाल अश्ट कर लेके शिकार नू निकल तूर दे सन ते जेड़े अपने सफल फेरे तो मोडन वेले ना के विल रज्विया सीसा इफुला सिंग दे मालक नू देदन दे बलके शिकार दी का दरांद भी शिकारियां रेल दे मुसाफरां ते आम रहे करां तो छुट इक होर तबके दे लोग वियक सर फूल सिंगा ते पड़ा करया कर दे। ये सन बंजारा वंजारे लोग जेड़े मुन्यारी तो लैके करया ने ते होर बहुत सारे आम लोड़ बंदी चीजां कोतियां खचरां तो लद्ध के हर चोटी वड़ी बस्तीच जिते हाट बजार दुराड़े होने वेच दे फिर देसां। किसे पांड़ेटी इंड़ी लोड़कें थी ते संतोक सिंग थे उधी पतली बिना मत्य थे वट पायां। उना थी मांग पूरी कारती। इस सेवपाब ने संतोक सिंग नू मानसिक लाबता पुंचाया ही पर क्रोगी तोरते भी बहुत वड़ा लाब होया। अर्थात जीमी दारे दे तोरते उधा इकला पंदूर करन दा लाब। उन्नों रबों ही कैसा काम माजा सीरी कुछ भी समझो प्राप्त हो गया। जिस खोणों वेना दिनाज बड़ी काट मैसूस कर रहा सी। इक शामी ओ जंगल दी पुटाई तो बाद अपने नेम अनुसार का अरजान तो पहलां बॉली दे जा पज्जा। शायद किसी लोडवां दी देख पाल करन देख्यालों। जियों यों टारे अगे पुझाता अंदर ले दो मुसाफरों दी नजरी पहे। एक गबरू एक मोटे आर। कुड़ी पुझे लेटी बुरी तरां छाट पटा रही सी ते गबरू सरांदी वल बठाओ दा सेर्कोट रहा सी बड़ा कबराया आते सेमया हुया। उना दी गंड पोट ली टा रही थी थम्मी लागे पे इसी। रभा रमी यों अंदर लंगे आते फेर उस गबरू पासं पुझ गेच शुरू के थी। जीदी जबानी संतोक सिंग ने सारी विथ्या सुनी कुड़ी नू जड़ी ओधी पैन जाप दी सी। कईया दिना तो बुखारा रहा सी बड़ी दूर के तो इदो में पैदल तूर दे कई दिना दा सफर चाग के थे पहुंचे सन। वेसे तर वक्त नू तक का देंदे चले आये सान। एदर कुछ चर होया उनानों किसे दस्यासी के रियासत ने जमीना बारे बहुत सारे सुधार शुरू का रखे ने इनना ले ननिया बादियां शुरू हो जान करके एदर मेनत मुझ दूरी विया मिलन लग पैये। वरे आं बदी प वतंचे जे कोई हान परवान उनु लग पवे था पैंड दे फेरे दवा के एचिंता तो स्तंतर हो जाए। फेर पामें के ते वी राये उनु कोई परवार नही थे सफर दी आं तक लीफान चाग दी चाग दी पैंड। राविची भी मार पैगई। जिनू किवे ना किवे पैसरदार जी इससे तो कहीं अच्छा भगवान इस लॉंडिया को अपने पासी बुला ले। केंदा केंदा बाली राम फेस सीपया। कुडियो ना गलानों नहीं सी सुन रही। शायद बुखारदी को कुई करके अथ्वा नेंदर करके। चिंता ना करवीरा संतोग सिंग नहीं हम दर्दी बेच पेज़ के किया गुरुपली करेगा तुसी राद तांकटो इत्थी वैगरु आके पलके मैं साधलेया मांगा किसे से आने नू मनी पूरां देने एक हकीम है। बाली राम ने एक वार करूना पाब नालुस वल तक क्या ते फुर कुझ उपेख्या ज आने खेचल देने बाली राम पसंद नहीं सी करदा। खेचल तो ना डर्वीरा बंदा बंदेदा दारो होंदा है। पगवान पला करें सर्दार जी हम पर हम लोगों को अभी जाना है। पर एस विचारी दा कोई हाल है उठन दा पले आलो का जाना के थे। कहीं रात कटनी काटनी तो होगी सर्दार जी, खुवान खेड़ी चले जाएंगे और नहीं तो खुवान खेड़ी पर ओते तो पांच छे कुवान तो काटनी होना। सो तो जानता हूं सर्दार जी पर वहां पर अपनी जात बिरादरी का तो कोई ना कोई हो गई। संतोक सिंग नों पता सी के खुऊंग खेडीच, सैनी, पासी, चमार, जा मेग कहारा जातां दे, सारी लोकी कदों दे उजड़ पुजड़ चुके साल, वो बोले आपर उत्थों दे पंजाबियां तो छोट और के से जादधा कोई बंदा नी, अजकल नाले उत्तो रात उतर आये, कि कन तो उस वेचा की बेहन बेटी कैसे बच पाएगी, बाली राम दिला जे तो संतोग सिंग ने मैसूस कीता, जो में पंजाबी लोकानों खतरनाक के समदे द्रंदे समद्रया होए, ते वोदा लबला जा संतोग सिंग दी हिकच तीर बणके बच्जा, पहला तो गुसे ना लगब गोला हो उ को जियां करतूतानों चेते आईयां, जड़े अक्सर पंजाब तो बार जाके अपने वतन ले कलंक साबत होया कर दे सान। जिना बारे आम तोर दे गैर पंजाबी लोकान दे उभी विचार सान, जड़े उदे उने बाली राम दे मून सुनें, इस अन्भवने संतोग सिंग जिते शरम चे डोब देता हो, ते नाली एक हसरत जही हो दे अंदर जाग उठी, काश कदी मैं पंजाबियां दे मत्ये तो एक लंक दा टिका साफ कार सकदा। ते बाली राम ने उत्तर वेच, ओ कुझ भी ना कह सक्या, ते नाई मुड़के हो दी जुरत पई, उना दोहां म मुसाफरानों रोकन दे, बाली राम दी पैन जडी हों तेक अखा बंद कीती सी, पई सी, अखा उगेड के अपनियां चंचल पुतलियां उत्तर कंदी हो ये दर उदर तक की जारी सी, जी तो जाबदा सी के बुखार दी कुखी जो नहीं, सोगो नींदर चो दी चेतना परत इसी, श्याद अध चेतना दी हालत विच उन्हें दुहानी अंगलां के सी हाथ तक सोन लेंगा सान, एतो पहला के उत्तर विच संतोग सिंग नू कुछ और दा, बाली राम नहीं खोर वाक दा तीर चटिया, जड़ा पहला नाड़ों भी डूंगा उतर गया, संतोग सिंग इन लोगों के मारे तो किसी भी लोंडिया की आबरू नहीं बचेगी, ना जानें, कहां से चले आए हैं ये लोग के, ए बिलिया, कुड़ी ने वडियां वडियां वान कुर्की दिती, उन्हों काहे बकबक करे जाथ है रे, पांचों उंगली एक से थोड़ा हुआ करे, तो उस सचे ही मैसूस करदा से के गल कात करन्दा सवूर उनका टवादे से, अपनी आखां दे बोजल चप पर हलाओं दी होई कुड़ी ने संतोक सिंग नो संभोधन की था, ये तो पागल है सिरदार भाया, बिलकुल बेवकूफ है, नराज मती होई यो इसकी बात पर, ते फे की नजर में जान लेती हो, तो फिरो संतोक सिंग नो कहान लगी भगवान भला करें सिरदार भाया, हम लोग इस रात में कहीं नहीं गई हैं। शुकराने दे तोरते संतोक सिंग नियां खांच नमी आ गई, खास करके इस कुडी दिया नुखी करामात तक के के जिस बंदे नुँ उन्हें उपरोकत वाग कैसान, वो अग्गों टास तो मास नहीं सी होया, संतोक सिंग ने हुन बाली राम दे वजाए कुडी नु अनु दखाया, जानती हूं, कुडियों में सरलपाव चु बोली, सब पंजाबी लोग इसे पहना करते हैं न, पर बीबी शैद तरनु पता नहीं, इसाड़े गुरू बाबेदी निशानी है, इनु छो के मैं कहनना के मैं तरनु पहन समझांगा, पता नहीं के होजे पावा अनु प्रेरत हो के संतोक सिंग ने वाग कैसान के मुड़के दोहां चो किसे नु भी कुछ क्यान सुनन दी लोड, बक्की ना रही, बाली रावनु भी गुम सम बैठा तक के संतोक सिंग नु कुछ इस तरहां दी शंका हुआई, जिमें आजे तक भी, उदा मन पंजाबी आजे दरंदियां बारे साफ ना होया हुए, उसे वल त्यान मोड़या, क्यों भाई गुर्मका जापदा, अजे भी यकेनी आया तेरे देल में। इसकी बात पर नराज मत होना बड़े भाईया, जवाब कुडी वलों, ये विचारा तो भोला महेस है, जैसी तैसी मूँ बा आजे तीक ना चोटी ते ना वड़ी पैन कदी तकी सी, ओधे माप्याने किसे भी कुडीनू जनम नी सी देता, संतोक सिंग उठ खड़ ओता, ते कुडीनू एक एंदा होया, टारे चो बार निकल गया, मैं जाके पेजना तेरी पर जाएनू, तेनू संबाल के ला जाएगी आंग पंजमा बुखार ममुली सी जड़ा 57 दिनांदे और पॉड नल हट गया, ते ततया नमी नरोई होगी बाली राम अपनी पैन नलों दो तिन सालों मुरूपा में वड़ा सी, फर सुबा अदा दबूजया, ते अकल दमाग वलनों भी काटे वन्दा होन करके, उमेशे ही अपनी पैन देशारे आंदे चलदा सी उस विचारे पास जे कोई गोण सी तबासे हो के जिस कमते लग जाए, जान तक लड़ानों भी फर्क ने सी करदा हद दर्जेदान थाकते सबर साबूरी वला सी, ततया देके सेवी अदेशनों रब्भी फुर्मान तों काट ने सी समय दा ततया चोटी प्यान हुंदी होई उसले मांदा दर्जा रखदी सी, जीदी इकाद फटकार पई के बाली रांपी जिबिली वण गया ततया वी ता अपने प्रावांगी नियक्री सी, परान पढ़ूंदी होई वियो सुबाधी बहती खुली डुली ते हद दर्जेदी निजक कुडी सी, आनो कुदरत ने उनु पुल के कुडी दी जून च पादेत्ता हुए जदके उस पास एक चंगे गबरु वाला देल ते खुब रिष्ट पुष्ट सरीर सी, तै वारी था उदी ये मर्दाना फित्रत इस हद्ती के जा पाँच दी के वड़िवडे दिल गुर्दे वड़े नौजवान तक के हरान रह जान दे सान। इदूमी पैनपरा जिस समय से लाकेट हुँ जड़के गए सान, उदो तत तही आदी उमर 12 साल ना तो बाद नहीं सी, पर एनी चोटी उमरे भी वो अपनी खेती बाड़ी नाल से बंदत सारी काम कार लान दी सी, एथो ताके उनू हालदी हनी फड़ बलदाने मगर पैस, याड़ वाने आत वा गड़ा चलाने आमी वेख्या जान्दा सी, वड़ी जाद आदे के साना चे हो जे काम कुडियां स्वानियां ली वर्जत समझे जान्दे सान, पर एक कुडि केसे उची जाद चो नहीं सी, जिस करके समाजिक त्वरते, अजे कमा दी उसनू रोक नहीं सी, पर लोकानू हैराने ताई वेख्य हुंदी के नी चोटी जी उमरे किकणू स हाल ते गड्डेनू सने वल्दां दे काबूच राख साक देसी, वड़्यां वड्यरे वां तताया दवी अपने खेतानाल अनमे ता मोसी, ते उदे निके जे दमाग चबगोद वड्यां वड्यां गल्लां परियां रहन दिया सान। अपने खेतानू बाग बगीचियां दी शकल्च बदलन दियां ते मापयाने उदियां रिजाँ पूरियां करन खातर अम्बापपित्यां दे मुरूदा आद्यां निकां भूटे विला देते सान जियों एना दे फालन दा समा आया सेम ने एना दे सारी पूएनों डोबणा शुरू कार देता तेदा अंतम से टाय होया जो दूसरे आन लई सेजे सेजे जद अखेरली पहली चवी सेम दा पाणी तर्न लग पया तब इना नसर्म तो इना ले होर कोई भी टंग बकी ना रहा उस्तो वाद इस परवार ने बे कारते बेवतन होके पंज सत दस साल गुजार दे कदी केते कदी केते पटक देयां ते एसे खाना बदोशी दी हालत वेच इना दूहां दे मापयो वारो वारी मौद दी गोदी च जावरा जे एक तक खाना बदोशी दूजा सिर्ते मापयो दास आया उठ जान करके बाली रामता उक्काई हाथ पैर छाट बठा पर अश्के आखो इस कुडी दे जिने छोटी प्यान हुंदिया हुया वी माँ बढ़के अपने चलवल लले परा नू संबाली रख्या एद दैं शेयरों शेयर पटक देया इनाने इकलमा समा गुजार गता चेकड अपने दुझे हामवतना बासों जा देनानू दास पै के रामपोर्च छडियां हुया इना लोकान या जमेना सेमा आदे खात्रयां तो सुरक्यत हो रहिया ने ता दूसरेयां दी रिस से रिसी इना निवी एस पासी मुहारा मोडी संतोग सेंग दी मर्दाना अनकने अनुटिम प्रूम्बयार इक अजनवी कुडिदे सामने इक दिनोंने अपने कडेनू हाथ लाके जड़े दो चार वाक्या देते सानुणानू अमल चले आउन दा चेता उनू मुड कदी निपोल सक्य संभवसी के संतोग सेंग दा किता होया उस्वेले दा प्राण एड़ी सुखेंता नल निप सकदा जे उदी पतनी साथ ना देंदी पाल्लो जेदा पूराना किरपाल का और से उनना दोहां परदेशियां ले साच मुच दी परजाई साबत होई थे तो तैया नूभी उने हक की की ननान दे तोर दे अपनाया कुद्रत ने पामें पालो नूँ सोहपन दी दाथ तो वंजी रख्या जी परे दे बदले एक अत सोना दिल उदे सीने च पाके कमी पूरी कर दते से पैलो बैल जदो अपना पेंड चड़के पालो ने फूल सेंगा दे थे उत्ते आके टप के जंगल चलिया सुटे है पर जदो संतोग सेंगोनों सबस वाग खोने शुरू करदा ये थे बाग लगन गे मुड़े नल मुड़ा खेंदा नजरी आएगा ये थे मैल माडियां सरंगे ता पालो दे माननों काफी खले आड मिल जांदी फेर भी जदो राती सुतियां सुत दोन नमें जियां दा प्रवेश होया खास करके तताया दा पालो काफी खुश-खुश विखाई देन लगी निराय हो नहीं के उधी कलताच कमी होई बलके इक जई से लिवी उनु मिल गई जड़ी स्वेर तो लेके राती कामतन देज खचत हुंदी होई भी कदी मथे ते व बाली राम दी गल उसले ही ता प्याण दी आग्याई सबो कुछ सी जिदी आग्यानु सारो सारा दिन बड़े भईया नाल राल के जंगल दी पुटाई घर दा ते शामी जद मुड़दा तावी तताया उनु किसे ना किसे काम ड़ाई रख दी होर कोई सुचा ज बाली राम शामी कार पहुंच दाते उदर तताया ने जंगल चोले आके सरकडे दा टेर ला रख्या हुंदा। कारदे बंदे जद खाओ पियो तो वेले होके अराम कार रहे हुंदे तादे दोमें प्यान प्राचना चप्रियां दे उसारी चलाग बंदे। एदा नतिजय हुया कि एक दसता टोट जाये ता विचारा तरखान मगर जुदियां कसोंदा फिर दा सी। ते के थे एह हाल के गड़ा जा होर वी जे कुई चीज पाज टोट जान दी अत्वा नमी बुनान दी लोडा बंदी ता बाली राम दी मजूदगी सब कासे ली काफी सी। ते इस मतलबले संतो करके सोंदे सान। ते इस दिक्कत नू दूर करन खा तरिक पासे जो ततयानी सरकड़ा प्यों काटके वान बटना शुरू कार देता ता दुझे बासे बाली राम अपने हथ्यारां दी बददनाल सिद्ध पद्रे किसम दे हियां सेरू ते पावे बनो अंचरो जगया ते सा पारा कामो करदा सी जानता शाम तो बात जान देन चड़े तो पहला इंज प्यान परादी केविल दू हफ्ते आंदी मेनत दा फाल रूप सारे टबनो उने उनाय मंजेव रापत हो ते संतोग सिंग ने जदू पुटाई दा कामर अंबया सी ता उदा टीचा सौनी दी बज इंबा की सी एसी जो त्रेली टग्यान दी लोड जिनाली हाडपन जालीयां बाली राम ने पहले ही इत्यार कर रखी आसर चौन टग्यार था दू हडाली कटो काड चार कुस और पैदी लोड सी संतोग सिंग ने इस कामली हून ती कि जिनना कुछ बचा रख्या सी उदी यो संतोग सिंग दी दूर अंदेशी ने ही मुश्कल भी दूर कर देते हैं सरक्रे दी बहुत आत केवल फूल सिंगा वाल ही जमीन चसी ते बड़ी काम दी चीज सी संतोग सिंग दे आउन तो पहला ही हाल सी के इलाके दे जिस किसी आदमी नो लोड पैंदी बिना पुछें दी मनाही कर देते हैं उन पता सी स्थानक लोकां तो चोट अबाद कारा नो भी ये दी लोड रहें दी हैं नतीजा होया के लोड बंदा नो इचीज मुल्क अर्च के लड़ी बंदी पहला पहल दो रुपए फी गड़ा वसूल किता जान लगा फिर जों जों गाकी वदगी टाइ रुपए फे दिन कर देते एदा दूरा लाब सीखता पैसे अंदी प्रापती दूजा जंगल दी सफाईच काफी मदद मिल देते पर संतोग सिंग दी इन्ने नाल तसली नहीं सी हो सकी उन्हें नठो पजी करके एक ठेके दार नू जावन जे आते फूल सिंगा दा ए जड़े असी तो लेके सबसो ही मुल को आ सकते लें इद्धान दो में ही मुश्कलां दूर हो गियां टगे भी आगे फसल त्यार होंते कर दा खर चलान जोगी रकम भी जड़ी संतोग सिंग पास ही बची रह गई बॉलदां दे आउन दीटेल सी के दूहां बंदिया ने बिद बिद के जमीन वोनी शुरू कार देते एक ता मिटी काफी नरम सी दूजा बाली राम वरगे पेती ने अपने टांगनाल काम शुरू करता नतीजाय होया के सोनी दी बिजाईली सारी जमीन टेचन होगी दूहा दूहा ने आंग छेमा दोहा ने सारी लगपग ती कुमापोई बिजाईली त्यार कर लेई उस्तो बाद दोकू हफ्तियां दी मेनत नाल उनाने अपनी व्योंत अनुसार पहली आनू एक सार करके वट्णा अध पाद दिया राम पुर्च कपडे ते खांड दे कार खाने ज मीना रही इन विचार विच रखते हैं हैं स्टेट वलों अगल वंडे ये आर पार किता जान लग प्यासी बिलास पुर्च वड़े पैमाने ते एक फार्म काईम किता गया जिस च वदिया के संदे कमाद काहू पचासी पोना काथा आद्धा बीज पैदा किता गया जिड़ पंजाबी काश्त कारांच मुफ्त वंडिया जाना से इसे तर अमरीकन कपाते जपानी नर्मेदे बदिया बीच दूर दराज तो मंगा के नवे आबाद कारां ले स्टॉक किते गया नाली ये ना दोआं ते होर काई के संदिया फसलानू नवीन टांग नाल बीजन पकाना दे टंग दसन लेई भी रियास्तियां सारी हैं तैसी लांच सेंटर खोल देते गए जोई सौनी भी जन दा मौका आया के पंजाबी अबाद कारांचे ना चीजां दी खुले तो और ते वंड कीती जान लेगी कोई तैस सरकारी मदद नाल थे कुछ तर जर्वयां तो लाब उठाके संतोक सिंग ने चेतर चड़ दे जोर शोरनल बजाई दा काम शुरू कर देता है मिथी होई वियोंता नुसार दसां को मावां विच कमाद भी जया गया दसांचे नर्मा बाकी बचे दसांचे अधी च बादराते मोट बईच देते गे चारे ले चरी आद भी जन दी तक कदे किसे नू लोड़ी नी सी पैंदी जंगल च बे ओड़क का बारा मीन ने मजूद रहनदा सी इना ती को मावां तो छोट बाली राम ते ओधी पैंड ने अपनी सूझ भूज तो काम लेंदिया होया इक होर भी मार का मार लेया बॉली दे लागे करके पंच साथ कनाड़ां दा एक टुकडा बेकार पया सी जिनू तताया ने राती पर बाती आपी वाब बना के सबजीया भी जन दे काम चलाया आंदा इस टुकडे नू बॉली दा पाने भी पचाया जा सकदा सी जे एक निक्की जी बॉल्दनाल चलन वाली हटी लादती जांदी हटी बनाणों लाई बाली रामनों के से तरकान दी मुथा जीवी ता नहीं सी जिमें जिस जिस सबजी दे भी जन दा मौसम आई गया तिमें तिमें बजाई हुन दे गई पिंडी तोरी किया कद्दू पेठा कुर भुजे तर भुजाद ते दुहां दे पुर्शारत दा फल रूप वे साख चड़ देयां तीक बॉली दा पिछा लेल होन लग पया बाली राम ते ततया दी योगता मेनत कशी दे काम वेचे नी डूंगी दिल चस्पी दा सिका जिनू एड़ा उद्ध मी ते बोग उना जोड़ा लप पयासी ते याने वद तन खादा लोब देके बाली राम नूँ खिसकौन दी भी कोशिश केती पर सफलता किसे नू ना हो सकी का जानी है संतोक सिंग ने एनू सीरी रलाया हुए एस क्यास देदारते के एका दुक्का ने बाली राम नूँ होर चंगिया शर्ता ते सीरी रलावन दी भी पेश के अश्किती परव्यारत बाली राम दा जमें संतोक सिंग नल गंड चित्रावा हो चुक्का हुए ते बाली राम नालों विवाद के ओधी पैन हर किसे ले एक बुजारत बनी हुए सी जिनू बुजन दे यतनाच लोग की कई दे कई क्याफे लाँ दे रंदे सान पर असलियत की ये कोई कुज नहीं जान सके आंग शत्वा सक्त जानते पक्के सिरडी पंजाबियाने जियोंवी रियास्त वेच अड़े जमाये के थोड़े जर्वेची बंजर जमीन वड़ाई इलाका हर्यां पर्यां पहलियां दी शकल्च वटना शुरू हो गया जिते जिते भी कमाद मक्की दे नर्मे दे केत उगने शुरू हुए। इलाके दे लोक दंग रहा जांदे वेखके। किते स्थानक लोकां दी काश्त कारी। कि विंगियां से दियां चार से आडां कडियां ती माच बीजखला रंदी किते। किते पंजाबियां दी वाई दा टांग के अठाट दस दस जोत्रे लाके भी तद दी खटन दा ना नी सी लेंदे जातीक मिटी चूरी वर गी तेसे आडां दी डूंगाई। गुड़े-गुड़े डूंगी ना चले जाए। फेर के उना जाई तरती चे उगई हुई फसल वेखन वाले आंदे मुह चुंगला पो आदल दी। र्यास्ती करमचारी वी दी आग्या द्वारा इना लोकान वत्तो वत्त सुहूलता देन दा हुकम जारी किता। इत्तो तक लोडवन दाली करजे तकावियां दा भी माड़ा मुटा प्रबंद कर देता गया। जिदी वसूली दी म्याद फसलां दी त्यारी तक नियत कीती गई। विजाईयां दी हुई वो तो बात गुड़ाइगा दा कम सिरती आगया। जमीन आत दी जोरदार होन दे जिते किसाना नू ने कलाम सानो थे को खाई सी के फसल अगान दे नाल नाली उच्छ कावरूट वी बहताच उगख लंदा सी। स्थानक लोक ताइदी एड़ी परवानी सी कर दे पर नंजाबी किसाना नू के में चैन आ सकता सी। जब तीक गुड़ाइग नाले दा सफाया ना कर दें दे। फिर कमात थे नर्मे भरगियां कीमती फसलां। ता विच्चता अजे आ कोई बुट्टा रेंग देना उना ले असलों पैड़ी गाल सी। सो दब दब कामे मज़ू लाके उन्हाने गुड़ाइगा काम अराम देता जिनने बहुते मजदूर लाके छेती तो चेती गुड़ाइगा काम कातम कर ले आ जाए। उन्नी वदीया फसल हुंदी आसी। जमेया खाना के मुसीबत कदी कल्या ने आया कर दी। एद्दा ये भी साच्चा के बंदेली जदो चंगे दिन होंदे ने तो भी अपने नालग और कई चंगे साधन लेके होंदे ने जियों ही नमे आब आबादकारा सामे कामयां दी समस्या पैदा हुई के रभू ही जवे मजदूरां कामया दा मी वर पया पता नी कितो आ निकलियां बेक करें ते टपरी वास किसंदे लोकानियां टोलियां जिनानू अवादकारानी हत्तो अथी बोचलियां ते फिर मुजदूरी दा दार इना सस्ता के जो कुछ वी कोई देना चंदाओ लोग मंजूर करलन दे जितो जाबदा सी के ओड़क दी हादधी को लोग पुख नंग दे मारे होई सान। जियों जियों निकरे आंदे टोले रियास तच परवेश करी गए तिमें तिमें उनादी समाई हुंदी गए। जिस्चे जमीन ते उनानू कम मिलदा ओथे उथे चलामियां जियां चन्ना खड़ियां करके टबटोर समेथ टेक जांदे। मर्द के जनानियां के मुंडे कुडियां के सब्वे पहलियां वेचरम बाचलां दे वखाई देन लग रहे। शुरू शुरू चे हर कोई एना बारे सोच दा सी के द्रों आ नाजल होये ने टिड़ी दालवंग ए निकर रहां दे टोले पर मगरों छेती उनादा असल पे इद खुल गया के सारे ऐसे तरती दी कोकुचों कदी पैदा होये सान। असल चे उही लोग सान जेनादे बड़ेव डेरयान। तेर चेर पहला सतवंजा दे गदर नेव जाड़या सी ते जेनादे बची खुची संताने नापा गयान। दू जीवीरा नवाब्बां दिया नलाइकियां कारण उजडना पया तो हर साल उनादे खेत नू सेम ते सू कोई वान आ रही तो सब कोज सुट पसुट करके जिदर किसे दा मूह आया उठ तो रेसां। उस तो बाद मुदतां थी के लोग देशां पर देशां चे तके खांदे होर जून कट दे रहे। किसां तो कुली कुली तो कसी आरे कसी आरे यां तो ना जानेंगे की की रूप वटाई चले गए लोग। पर इनने उत्ते भी कि वो अपने वतनों ते अपने जिंद प्रान दे प्यारे खेता नो पूल सके। जिब पूल सके हुन दे ता क्यों इस पासे वही रामपा तुर दे हुन दे। जदो उना नो किसे हम दर्दने दसे हा कि उना दा वतन फेर वा जिना नो रेल दा कराया मौसर आया रेलते सवार होके जिना नो ना जुड़या उस सड़क सवार होके इस दा नतीजा है होया कि वेखते हैं वेखते हैं वेखते हैं इस अला के नियां बस्तियां विच की ते जुहां जंगलांच की ये लोग हरल हरल कर दे विखाई जैंग अठ्वाँ, गुडाईयां दा दौर खत्म हों दिया ही, इक ऐसा खप खानना शुरूर हो गया जिस बारे किसे नूँ ख्याल तक नहीं सी, अराम बच हर किसे ने समझेया सी के जड़ियां पुखडा नियां, एलाम डोरियां रियास्त विच आवडियां ने ना लोका ना मनोर नेरा मेनत मजदूरी है, पर मगरो मामला होरी निकले है, इनी गलता राम विच्ची हर किसे नूँ पता लागे सी, के पुखे नंगे, लोक कदी किसे जमाने इत्थों में उजड़के गये सी, पर कि ये गल भी किसे दे के आस चासक दी सी, के लोक मजदूरी लेनी, बलके अ आना वदोशेस जदो जय च जुट गये, ते जुटे भी पूरी तोर ते जथे बंदक टागुनल, हार वेखन सुनोर वड़े दाखे आल सी, कि जिना लोकां पास डंग दे खान जुग, जिना चो कोई पड़या लिखया नहीं, ते सब तो हो डिगाला है, कि जिना पास अप खब खब पाके, आपे मुद तर दी चागवांग बैठ जानगे, पंजाबी अबादकाराने सब तो पहला के, सब तो बहुती इना लोकां दी मदद के थी, कोई ता सुबावकी महमान निवास होन कर के थी, कुछ अपनी गर्ज लईवी, जे सस्ते मज़ूरे ना नोयान वे देंदा से, बक्की रहा बाली राम, उन्हेत अपनियां वतनियां दी आउपागद कर नहीं से, पर तताय अपने प्राथ हुए गान लाँगे, सारा दिनों जुटी रहांदी कदी सरक्डा दें, टोन वेच, कदी थोनियां लेल, कड काटले ओन, जे कदी लेंबी पोची ले गारा बना उन्वेच, जदोवी वेखोय अन तक कुड़ी गड़ा जोड़के थां धां पजी फिर्दी दिखाई देंदी, जिमें लोकी सोच देर साने, संभव सी थोड़े दिनांचे न लोकांदी कामा रोली खतम हो जान्दी, पर पतानी के में एक ऐसा व्यक्तियों नां जानकार से, जिस बारे मगरों पता लगा के उने एक लम्में समय तो थां थां फिर फिर के, उना लोकांवे लगन जां सानक ला देती सी, ते उसे दी ही पजोन अठी दा फाल रोपो जित्तों के ते उठके रामपुर्वल पे जे आये सान, एक पंजियां छबियां सालां द उन्दे सान ते पोथी पत्रावी वाच दे सान, ते जड़े दुझे गुवांडियां वांग अपना पहली बनना कुझ सेम दी पेट करके ते बाकी रांदा जिमी दारा पास मुफ्त बराबर सोट के दे बदर हो जान दे सान, पर जमीन खोस जान दे बाब जोगी थोड़ा पोथी लम्दे नाल पुरोथ गिरीदा असरा जना बस बचे रह गया, ते इसे दी सहता नलोनाने पर देश चाके अपना इसे कलोते नुपड़ाया लिखाया सी, जना दी मौत तो बाद घुपी नात ने अपनी विद्याच बहुत सारा वद्दा कर लिया, ते इंज अत्मा गंधी देख बार हरी जन्दा सहाइक संपाधक बन गया, पर इनना हुनुते भी अपनी जनम्पु मिदाई, याद ते मोतों उपकदी भी पिछा ना चुड़ा सक्या, नेरा अपने बारे नहीं, बलके उना सेंकडे वतनी कुन्वेयां दा संताप वीहर विडे जिनानु कदी ओदे हम बतन मुफ्त मुफ्ती जम मुफ्त बरोबर वेज के निकल गये सान। ता ओदा संताप उतेजना चु बदलन लाग पया। एसे उतेजना दा फाल रूप संपाधन दे काम तो कुछ चरले चुट्टी लागे। उन्हें अपना सारा त्यांते सारा किती जावे तो कोई वजा नहीं के सफलता ना मिले। चेकर पंडत गोपी नात दा पहला मरहला तै हुया जद कोई सो हम बतनों दी आज्या दा पालन कर दे हुए रामपूर पॉंच गये। आंग नौमा पंडत गोपी नात शर्मादी आमदने लागपग सारे रामपूरी वतन चोडांची खाल चल परी जिन्दगी प्यादा कर देती। जीमी दारानों पिस्सू पैगे। शुरू शुरू चे जरूर कईया उते बहुत असर होया पर जद तो शर्माजी ने फूल सेंगा उते आडेरा जमया ते लागपास दियां चौपडियां चकर कट कट के उन्ने हकीकतों परदा चुखना शुरू कर देता। छेती सबना दे मान साफ होगे। निरायन नहीं नहीं बलके कञ्या ने अपने दुखी ते निथा में प्रामादी हर तरानाल मदद करन्दा वीराता बना लिया। परेदा मतलब किसे परकार दी मायक कुर्बानी नहीं बलके नहीं सी कि ओना नियास्रियां नू इकता से लोकान ली था देन दुझा होना नू कामतन दे लालन। सो पंजाबियां ने दुआ पक्खा दो रामपूरियां दी पुझ केसा है था किती। जिदा सिरी गनेश होया संतोग सिंगतों जिने एक था एक था फूल सिंगा दे थे उते उना लोकानू रहायश रखन दी खुली चोट्टी देती। ते दुझा लोडन सारों ना दी। उने पटाई गडाई आदे कमा होती। बहुत सारयां नू लाले हाती। जिदी रिष्से दुझे पंजाबियां ने भी एहो वरतारा अखत्यार केता। इस तरहां दोहां ते रानू मन्या लाग होया। शर्मा पंजाबी बोली नहीं सी जान दाती। पंजाबियां दी आचरण बारे उके बहुता संतुष्ट भी नहीं सी। पर जिस रूप चे थे आके उन्हें पहला पंजाबी परवार तक या। वह आश्याशकार उठेया। इना लोकां दी उदारता ते महमान ने वाजी उते। विशेश करके जाद उस अच्छूत कुडी तत्ताया ने अपने बड़े भहिया बारे उन्हों सारा किस्सा सुनाया ते पंजाबी लोक उसले निरा सत्कार दी नहीं सगो शर्दा दी चीज बन गए। बड़ी हैरानी ना लो अक्सर सोच दा किस तरा इक जनभी कुडी नू उन्हें निरा जुबानी ही नी बलके अमली तोरते तरम दी पैन करके अपनाया। शर्मा जी दे निवास्थान ने फूला सेंग दी रानक विच खासा वदा कर देता। रोजी रामपुरी किसाना दे पंजा सता अगुआं दी इका दुखा गोश्टी होदी चौंपडी ची हुंदी रन्दी ते कारज रांब करन दियां कई परकार दियां वियंता बड़ा इयां जान दियां। जिना अनुसार शम्जा शर्मा जी ने अमल दरामत शुरू कर देता। सब तो भला हुने एक लिस्ट त्यार कीती। जिस्वेचोना परवारां दा सविस्तार जकर सी जड़े अपोपणिया जमेना चटके अथुआ कोड़ां दे पावेच के नस गये सान। फेर एक मेजर नामा त्यार करके उने सबना हक दारां देंगुठे लगाए ते मेजर नामा नवाब साब नूपए देता। नालो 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 ने दूसरे अधकारियां पास भी फेरे पाने जारी रखे। जिना पास उनू के सिवी तरां दी मदद मिलन दी उमेज सी। ते खाक हमने इसी पर शर्मा भी पूरा हटी निकलिया। बहुत सारे लारेयां लप्यां तो बाद छेकड़ों नू मुलाका दिया गया मिली गई। कदाचे तेस करके के उद्धर रियास ते मालकानू भी पता लग चुका सी के शर्मा कल्ला नहीं बलके एक खासी गिंटी दे लोका दा प्रतिने दे। छेकड़ मुलाकात होई पर मसला होते दा होते ही अठके रिया। छुट लेले पिप्पे तों कुझ भी किसे दे हाथ पल ले ना पिया। नवाब सायर ने इना ता जरूर कैदता के ना लोका ना लंदर दी है पर नाड़िये भी अर्शाद फरमाय कि क्योंके कनून एना लोकां दी हक जा नहीं जिस कारके ओं मजबूर है। अंग दस्वां। हार दा पहला पखवाडा शुरू हुंदे हैं पंजाबी अबादकारां दे खेतां उते लूड़ी दा जोबन दखाई देन लग पया। कमाद निसर रह सन। अगेतियां मक्यां चलियां भैगियां सान ते नर्मे दे बुटे चुम्रे होई जान दे सान। मोशकन दे बेगमी आद चोनने दी पनेरी जड़ी पिछले मीने छे कड़ चलाई गें सी। उची होके पहली आंच तो ते रंगी पा अमारन लग पें सी। जिद्धर तो को हर्यावली हर्यावल सी। सची मुची जिम्योना नू बंड दे वी दा वर्दान प्रापत होया होगे। निरा इनाई निंग सोगो इद्धू भी निराली शांसी फूल सिंग दी थे उत्ते लग्यावियां सब्जियां दी। पता ने ये नियाईं दी जमीन दा असर सी जा तता यादे फोड़े कुर्पे दा कि जिते जिते भी कोई बीजी कवरी उग गया उनू फड़ देयां देर नहीं लगी। कदूआं पेठे आंकी या तोरी याद्धियां वेलाने था इनना फेलाव कीता कि किते लंग नू रस्ता ना रहा जिना तो रोजाना टोकरे यां दे टोकरे सबजी उतर चली आ रही सी। जियों ही उस छोली कुडी दे पुर्शार्थ ने फढ़ना शुरू किता उने एना सब्जियां दी पत्तर नाले आमधन दा एक नमा टांग अपनाना शुरू किता। संतोग सिंग नूपा में बिलकुल पसांद नहीं सी कि उधी तरम पयान हफ्ते ज दो त हर विले चिंता तो रहन देने के बिना पैसेयां तो इना चिर्के में करदा गुजारा तो रहेगा। ति फिर जद दूसरीयां सब्जियां तो छुट खर्बूजे तर्बूजवी उत्रन लग पैता तत्या नू लग पग हर रोज गड़ा जोड़के बलास पूर दा फेरा पैद नहीं सी रहा गया। बाली राम दाता जमें आजकल कार दे किसे काम नाल वास्ता ही नहीं सी वुखाई देन्दा उन्हें खेतां जी अपनी चौंपडी जमा रखे सी जिते रहा कि उद देने जंगल पुटन विच बड़े बहिया दा साथ देन्दा ते राती जान्व इद्दू वद किसे चीज दे उन्हों लोडनी सी जाद कदी वेल मिल दी तताया इकाद फेरा मार जान्दी जमें कोई अफसर अपने अदे इन करमचारियां दा काम वेखन ले वियां वर्यां दे लागे पांचके तताया दी रहनी बैनी इच कोई विशेश फ़र्क नी सी वकाई देंदा ओदा मुड्ञा सुबाओं में जमें काइम सी मर्द हुे जिनानी हुए सबना नाले कोत्रा मर्त नाँ खुल के कपा मारने आने संह पावनाल खात थटा करना जमें मर्द ते उरत कोई तमीज ही उन्हों वकाई ना दिंदी हुए उदे एसे ने जाक ताक के कई लोग की कुछ गल्त भी सोचन लाग पैंदे। भी एक कुड़ी है के मुंडा। एदे कामते गबर्वां वाले ने गल्ला कत्थां भी होना वर गी है। खास करके जदो कदी लोग की वेख दे शर्मा जी नाल भी तो तया दा हासा ठाम वर गाए। ता वेच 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 वदे एस वरताओ बारे नुकता ची ने भी केती जांदे। जे सादमी दी सारे लोग इज़त कर दे होन। उसमेल क्यों कोई हलके किसम्दा मजाख करे। पर विचारी भी ता आदत्तों मजबूर सी, जीने संग संगा जा बनावटी के सम्दा साउपना मुड़तों नीसी सिख्या। जीमियों निक्के हुंदे आपने हाणी मुड़या नल खेड़ दी हास दे सी, उदे पाने होन भी उनू इस गाल्दा कुदर्ती अधिकार है। सेवा टैल दी जम्मेवरी अपने जम्मे लाले ता तो कुछ इंज मैसूस करन लाग प्याज में दिनों दिनों दा इकल्ला पान उड़ी जा रहे होगी। ता तैया उसले ऐसी उप्री भी था नहीं सीफा में वतन चड़न तो बाद ही लोग साला बदी बिक्रे तिक्रे रह सान पर आखर है ता वतनी सान ते वतनी होन ते चोट किसे जमाने विचे ना लोकां दे खेत भी कदूजे दे नालो नाल होया करते सान जेड़ी आजवी हाजी खेडाच मौजूद सान। शायदे हो कारण सी के फूल सेंगा उत्ते आवसं तो बाद छेती शर्माजी नाल कु बड़ा सारा एक चौपड़ा उना नेतियार किता सी उससे विचाड़े काने आदा चपर खड़ा करके एकदे दो कार लाय सान। बाली रामधा देरा द वैसे गळियां जरेंदा सी ते तता यां एकली ले छोटा जिन्ना थाँवी काफी सी इस करके एदां दा पार्टी शि वस्तुआं दा चकर कटदे बस्तियां दा चकर कटदे रन्दे सन। जद कदी उना ता क्यास फूल सिंगा ते हुंदा ता रोटी पहुचान ते कर दी सुफाई आद दा कम तत यादे जिम्मे हुंदा। तेस तरहां जद कदी वियो शर्मा जी दी चौंपडी च जान्दी दुआं विचाले पिछली आगली आगली आगलां दा एक लम्मा सिलसिला शुरू हो जान्दा जड़ा कंटे आं तेक लगा रन्दा। अंग ग्यार्मा नवाब वलो जाद सुखाई ट्रका दित्ता ग्याता एना रामपूरी एट प्रिवासां दे हौसले बहुत हाथ तीक टै गई शर्मा वी काट मयोस ने सी होया पर इस मयोस ही ने उनुग कदमा तो उखड़न ने सी देता हूँ था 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 फिर कि अपने हम बतनानों दिल बरिया देंदा ते नमी चंगेरी जुगता मल चले आउन बारे उना नाल सला मशुरे करदा रहेंदा जिस्ता किसे उते टैड़े कुछ असर कबूल कर लेंदे और दूसरे आनु समझाओंदे के चलो केड़ी गाला जे नहीं सफलता मिली पर इनाता है के तान पेटले मेनत मैस दूरी मिल जान दी है बार वी तक जली हुन देसां सो इनाई की काट है कि अपने वतन चिरा के रोजी कमा रहे हैं पर देनाच कुछ बंदे जडे माजूदा के समझी मेनत नू अपने ले जिलत हयाल कर देसां देश चोरी पर देश पिख्या दी कहावत सुना के क्यां देगे जमीन नादे पुष्टैनना मालक होके क्यों अपने वतन विचे स्तरां जलील होके रहें हालत पामे किनी निराशा परी होई पर अजे तक वी शर्मा जी दी चौंपड़ी वेच गोश्टियां दा सिलसला जारी सी पहला जेना गोश्टियांच निरे रामपुर्ये ही शामल होया कर देसान हों टामे टामे पंजाबी किसानना ने वी हिस्सा लेना शुरू कार देता सी त्ये केवल संतोक शामलों में बच चड़के ना गोश्टियांच कोई सरगर्मी वखांदाता तै एसी बाली रामधी पहन जड़ी मोटी बुद्ध वाली होन करके पावें शर्मा जी दियां कनूनी बरीकियांनों मुलों नहीं सी समझ सगदी पर जियों हीं कोई मोर्चा मार्चा लॉण दी शुरू हुंदी कि जोश चाके आपे तो बार हुए पैंदी उखुले ते निजाक शब्दां चक सरेतों तक कहां जांदी वे निगोडे कौन होते हैं मारे खेतों को हड़पने वले ते ओधी ये बारूदी तकरीर ताहीं बंद हुंदी जदो संतोक सेंग जै शर्मा जी उ ये नजरां चूची उठ दी जा रही सी इतो तक के कई उनों बहन जी आके सतकारत करन लग पैसन बाली राम भी ता किसी दब रहा सी परो विचारा ता निरा पूरा पोड़ा महेश सी जी दा एहो जी ये अंगोश्टियान अल दूर दा वी रिष्टा नही सी उस लही ता ब के दा जीमीदार तब का जेडे बगाने माल उत्ते गुल चरे उडारे सा फिर गलवीता उना दी अनकनू बंगारन ले काट नहीं सी के दो दो कोडिया दे पेकमंगे इस तरह उना दी चाती ते मूंग दाल दे फिर उनना ने जे रियास्त दी जमीन सुधार योजनाली देल तर चात मुडियार थात एजी टेटरां दाओ गुरू शर्मान वापासों मूंधी खाके आया था उना दी होसले होर बद गये उनकौन जम्यासी जोना दी वावलवी तक जये पर इनना भुग्स दे इनना नराजगी दी हुंदया हवे जीमीदाराने राजनीती दे साम दाम दंड पे दवाले असूल नू अमल चले आउनदा निश्चा किता उनाने शर्मान जीदी याचनानू खुल दिली नल सभी कार कर लिया जड़ी उसने मुलाकात ले किती सी मुलाकाती मीटिंग दा परबंद बिलास पूर्च गेता गया क्योंके इसे तैसील दियां जमीना बारे बहुत रटा सी नियत समेत दोहां ते रावलनों प्रतिने दुपस्तेत हुई शर्मावी संतोक सिंग सने कहिया रामपूरी मुखिया नू नाल लेके आया केवल नहीं सी आ सकी तो बड़बूली कुडी तता गया जिस पारे सबना नू खतरा सी के मता उत्थे जाके कोई बोल को बोल बोल बैटे दे काम तंदा काम हुंदा हुंदा वे गड़ जये बड़ी मुश्कल नाल सोवी संतोक सिंग दे रोकर नाल मसा के ते उत्रू की सी गोश्टी दा रामता चंगे स्क्वामी वाता बन चोया पर थोड़ी देर बादे इस्ट कुड़तन पर ने शुरू हो गई जिदा मुट दोदों बज्जा जदों शर्माजी दियां दलीलां दे उत्तर चिजिमी दारां दे मुखिये ठाकर पोवा ने सिंगने आप पे तुबार होके क्याना शुरू किता अब काहे इतना रोब काठत है हैरे बामन के चोकरे अभी कली की बात है तेरा वो बड़वू फोथी पत्रा था में हम लोग के घरों से भीक मंगा करता था और उसी भीक मंगे का बिटवा होकर आज तू तीच मारखा बन कर आगया जितना बड़ा मुँ तुनी बात करने चाहिए वो ड्याम डे रेंदा ना विच ना आ जान दा ता संबवसी शर्माजी दंदा हेट जी पर यहां तो बात दूसरी चल रही है और फिर हम लोग कोई दान पुन भी तो नहीं मांगने आए आप से हम तो अपने हप के लिए शर्मा दा वाग पूरा भी निसी होया कि हाजी खेडा दा करता तरता हाजी सली मुला उठया अपना नहीं अपने बाप का हक लेने आया क्या समझ रखा है तुने मामला हतो जांदा ताके शर्मा होर जी आदा ठर में पर यह रांच कुछ क्यान ही लगा सी के तो पहले ही लागे बैठा संतोक सिंग जी में टोट पया गल सुनो हाजी जी नडे तुसी भी कन्ना तो रता पागुची करे अठाकर जी तुसी लगे जे कारसाद के एना दी पातलों पर एक गल में दास्यां तो अनूं पर एना रांपूरियानू लावारसना संजना असी सब पंजाबी एना दे नाल जी आंगे नाल मरांगे दुजी गल ए जे पई जो मुहों कड चुके जे जे मुड़के दां ता साड़ा सूला कोई भोल ब किनसी के सनाटा किसी प्यानक नती जे चटूटदा पर शेर्मा जी ने फुर्तिनल वक्त नू संबाल दें है अपने साथियां सने उत्थों उठके तुरंदे कीती आंग बार्वा मामली दियां गुंजलां खोलने शेर्मा जी ने जिन्ने भी हून तक यतन कीते लगपक सार वड़ी गुंजल उस दिन पैदा हुगी जेसन बिलासपुर तो गोष्टे तू तू में में वेच समाप्त हुए शर्मा जी ने अपने वलो ओदन सारे साथियां नू तोते वांग शान्त माईदा पाठ पड़ा के नाल खड़या सी एक ता गांधी दान इन पगतोन करके व में ओड़कते जापोन ची हैं शर्मा नू ओ दन चेते आगया जदो उने अपनिया अपने वतनियां दी मदद खातर मात मंगां दी बासो कुझ में नादी चुट्टी मंगी सी ओदो हरीजन दे अडिटोरियल स्टाफच काम करदा सी ते बापू सो ते ने हाल सी उदी मंग दे उत्तरचकिन यां दलीलान दे दे के बापूने समझा उन्दा गयादन कीता सी के स्वेली हरीजन नू चाड़के उदा जाना ठीक नहीं जद के सारा देश अंग्रेज जी साम राय दे वृद्ध जटिया घड़ा है ते जद फेरवी शर्मे ने चुट्टी लैंदी उसकी प्रचाईं को पकड़ने जा रहे हो ते फिर अब आपून वे क्यके हरी जंदे दफ्तचो चला आया सी कुछ भी हो बापू एक बार तो मुझे जाना ही होगा अलबता प्रान दिये जाता हूं कि आप मुझे जिस समय भी याद करेंगे प्रान दिये जाता हूं कि आप मुझे जिस समय भी याद करेंगे चाहे किसी भी वस्था में हूँ आपका देश पाते ही चलाऊंगा पतानी केडी गल दासर सी संतोक सिंग दी बोली हुई उस दिन वली हिंसिक बोली दा अत्वा बपू गांदी दा होकम अदूली दा उस मीटिंग तो बाद लगा तर कई दिना तक हूँ गला उदे दमाग चे चक्कर लाँदी आ रहियां तो उदे हिर्देच कई तरा दी उतल पुथल मचोंदी आ रहियां पर जिस कामनू हाथ पा बेठा सी उनू अद विचाली छड्या नहीं सी जा सकता उस्तो बाद जेवं जो देन हफ्ते मीने बीद्दे कैस मामले विच नमियां तो नमिया अर्चना पैदा हुँ दियांगे एक पासी ओदे रामपुरी साथी जल्दी तो जल्दी र्यास्त च मोर्चाला उनली उनू टुम्बरैसान दुजे पासे शर्मास दारं तोर्ते उनादी हानल हामलांद होया वियं अंदरे अंदर प्रस्थितियांदा निरिखन करी जा रहिया सी हरी जन ते होर कई अखवार साले उनू आया ही करदे सान जिननू पढ़के ओदे विचारां दी सत्ता होते कई जवार पाटे उठोटके कजीब किसम दा कोजल में जाई चले जान दे सान इज माना सचे पारत ले राजसी उतल पुतल दा जमाना सी जिदारा मुशाइद पांचे साल पहला होया सी जदो 1935 वे चंग्रेजी हकूमत ने पारत नू नाम अतरवी असलों ही थोथी के समदी सूबक अजादी प्रदान केते सी उसको कोई संदे नहीं किस अखोत्ती जी अजादी दे देश नों कोज लाववश होया जद पारत यठा नौ आउन सूबयां उते कांग्रेसी हकूमत कायम होगी सी पर कि इन्ने नल पारतियाना मन पतीच सक्दा सी तिया चिंते य उस्तो बादी कैसा टोट टोक गया जिसने अजादी दी लायर नों एक नमी ताकत देती एसी सन उनी सा उन्ताली विच दुजी वड़ी जंगदारंब ते जिस्तो पारत ने महात्मां गांदी दी कमान हेट पुरा पुरला पुठाणले कमरकसी मिलबूत करलाई अंग्रेजा दा विश्वास सी के उनाने सूब का जादी दी रिश्वत देके पार्तियां दे माननों संतुष्ट कर देता ते होनों ना दी हकूमत नों पार्तियां बासों कोई खतरा नी पर उना दे क्या सराइं गल्त निकली जदे एक पासे हिटलर दीया ताडा उना वल वादरें ऐसान दुझे पासे जपानिया ने उना दा काफिया तांकार रख्या सी सी ते तीजे पासे पार्ति दिलान चंग्रेजी हकूमत वरद ना के वल नफरत वादरें सी बलके बगावती जजबात हुई इस किसम दिया खबरा हर रोज शर्मा जी नों पढ़न ली मिल यां ते पड़ पड़के वो संदर कडवाल ले पैदा होई जान दे परोता इस वेले एक ऐसे मामले नूं हाथ चला बठा सी जड़ा किसी ओर बनने तक्कन दिवी उनू वेल नेर सी दिन्द इस मामले जिस पावी खत्रे दी चलको नू नजर आरे सी ओसी हिंसा दा खत्रा तो आपना सारा तानो इस गलुते लाई चला जा रहा सी जिस नालोदे साथी जियो मोर्चा भी लोना चोंदेने ता पूरे तोर ते शांत माई दा प्राण लैक के लान ते जिया जिया ना हुया ता सुम्भ वैसारी कोर शार्थ मिट्टी हो जाए कोके दूजे पासी होना तो आपने इस निश्चे अनुसार उने दिन राद फिर ना ते फिर फिर के था था बतन चोड़ वेच अपने विचार विचारां दा पर चार शुरू कर देता इस तो छोटे को होर मुश्कल भी बड़ी पारियो दे सामने सी ते जिमी दारां दे मुजारियां दा दुश्म पर आरवया जिड़ अपने आनन दातियां खातर अपने प्रावन्दे लहू ना था रंगली तक परसी सोना लोका मॉल विच फिर फिर तोरा जारी रखी जारेया सी समय समय फूल सिंगां दे थे उत्ते ते कदी किसी होर वस्ती विची कत्तरतामा हुल दियां ते ना इकत्त जवापत्थर नो कदी शर्मा जी देंदर आशा दा दीवा टिम करना पेंदा कदी निराशा दा हने राचा जान दा पर ओधी जदो जय च सिथलता नहीं सी आई हो लगा तारीक था तो दूजे था दूजे तो ती जे था पजा फिर दा सी देन राद आंग तेरवा इस विच क कसर तो बचौन लेए चिकनाई कदी नाम अत्तरवी प्रापत्ना होई होए एता ठीक है कि शर्मा जी नू सारा आड़ा द्वाडा सतकार दिया नजरानल बेखता सी खास करके संतोक सेंग दा परवार पर नुखी मशीन दे तपे होए कसर दे होए पुर्जे ले जिस चिकना कि शर्दा केला कुछ कटी जा रहे है ते दे थाओ दे अंदर एक कुडी कुडी रास पे नीजरी मिठास पर दी जान दिया ते सनोखे परिवर्तन बारे जद कदी हो डुंगाई नल सोच दा ते कोई उत्तरों नू अपने अंदरों मिल दा वोई तो है अखड किसम की और ब आपयानू इस विचारी लिबास एहू नालब भासी तताया तई वर्योधा जी करदा कि किसे दिनो ततायानू इस बारे कुछ टोका टाकी करें पर फेर उखोदी इस सोच के शर्मिंदा हो जान दा पला मेरा की हाक है कि उओ कोई मेरी रिष्टेदारन है ते इस विचारी ए इसा अबसर बढ़ियां कि से सुवाई उनू टोका टाकी करन दा मोका मिल गया है एक ताउन जी नेड़ ता काफी बात जान करके दुज़ा शर्मांजी दी सेवा टैल दी जिमेवारी करन दी जा सुबावक तोर थी खुली होन करके तताया हुण शर्मांजी नालने जाक गल पामियों इस गलनू भी मैसूस करदा सी के सचूत जाद्धी कुडी नू एक पूजनीक व्यक्ति नालेसा वर्ताव नहीं करना चाहिदा पर यह जान दी होई वियों अपने अखडांद सुबा तो शायद मजबूर सी। आज जद लगातार तेन देन तेन रातां बार बिता के शर्माजी फूल सेंगा मुड़े ता अंदर वडन तो पहला उना ने तत्या नू चूम चूम के कोई गीत गौनियां सुनेया। अपने पिया की मेल बेली चलती फिरती बेल चंबेली दूप लगे कुमलाए कंटा लगे। ते फिर जदो दे गाने दी दाद देन दा होया शर्मा अंदर लंगाया। तत तया राता कू चेम के बोलो ठी अरे शर्माजी तुम आ गाया। ते बजाए उत्तर देन दे शर्माणी नहो रहा किता। शर्मा शर्मा क्या है सीधी तो और से शर्माणी कहा जाता। ते जवाब वेच तत्या अपने उस निज़्ागा अंगानाणा हस्दी बलिए। शर्माजी ही तो कहा मैंने। मैं कहता हूँ सर्मा शर्माणी शर्मा वही तो कही जा रही। अच्छा बोल शा, सा, सा नहीं शा, सा हे भगवान, ना जाने तेरे में कितना गोबर ठूसा हुआ है, अपना नाम तो माबाप ने बिगाड़ा और अब दूसरों का नाम भी बिगाड़ने लगी, तो मेरा नाम कुछ बुरा है सर्माजी, बुरा नहीं, बहुत सुन्दर है, अच्छा बताओ तो माला, हाँ, पर वो तो गले में डाली जाती है ना सर्माजी, गले में भी डाली जाती है और जपी भी जाती है, और दूसरे किसी के लिए भले ही तू मेरे हीरे मोती की माला बन जाए, पर मेरे लिए तो तू रुद्रास की माला है, अच्छा, तो आज स मैं इसी नाम से पुकारी जाऊंगी सर्माजी और जो ततय आ कहकर पुकारेगा तो तो खुडी ने सज्जे हद्धा मुक्का वटके के उसे मारते मारते जमीन पर सुला दोंगी शाबाश बड़ी बहादरे जेस शाबाश नो सुनके ततय ने माला दा अंग अंग पुल के थो उस देंतों कुड़ी ने अपने नामकरन बारे सकती नाल अमल शुरू कर देता